ज्योतिष और वास्तु के अनुसार हमारे जीवन को सुगंध और सुंदरता प्रभावित करती हैं। सुगंध जहां हमारे दिमाग को शांत करती हैं, वहीं यह हमारे भाग्य को बदलने की या कहें कि किस्मत को चमकाने की क्षमता भी रखती है। सुगंध से यदि आपके जीवन से संताप मिट जाएंगे तो निश्चित ही आपकी किस्मत के ताले खुद ब खुद खुल जाएंगे। इसीलिए घर आंगन में लगाएं इन सेवन फूलों के पौधे। वन पारिजात का फूल। पारिजात के फूल आपके जीवन से तनाव हटाकर खुशियां ही खुशियां भर सकने की ताकत रखते हैं। पारिजात के ये अद्भुत फूल सिर्फ रात में ही खिलते हैं और सुबह होते होते वे सब मुरझा जाते हैं। यह माना जाता है कि पारिजात के वृक्ष को छूने मात्र से ही व्यक्ति की थकान मिट जाती है। इन फूलों को खास तौर पर लक्ष्मी पूजन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन केवल उन्हीं फूलों को इस्तेमाल किया जाता है जो अपने आप पेड़ से टूटकर नीचे गिर जाते हैं। ये फूल जिसके भी घर आंगन में खिलते हैं, वहां हमेशा शांति और समृद्धि का निवास होता है। टू रातरानी के फूल, इसे चांदनी के फूल भी कहते हैं। रातरानी के फूल मदमस्त खुशबू बिखेरते हैं। इसकी खुशबू बहुत दूर तक जाती है। इसके छोटे छोटे फूल गुच्छे में आते हैं तथा रात में खिलते हैं और सवेरे सिकुड़ जाते हैं। रातरानी के फूल साल में फाइव या सिक्स बार आते हैं। हर बार सेवन से टेन दिन तक अपनी खुशबू बिखेर कर बहुत ही शांतिमय और खुशबूदार वातावरण निर्मित कर देते हैं। जिसकी भी नाक में इसकी सुगंध जाती है वह वहीं ठहर जाता है। इसकी सुगंध सूंघते रहने से जीवन के सारे संताप मिट जाते हैं। रातरानी और चमेली के फूलों का इत्र भी बनता है। रातरानी और चमेली के फूलों से महिलाएं गजरा बनाती हैं जो बालों में लगाया जाता है। रातरानी का पौधा एक सदाबहार झाड़ी वाला थर्टीन फुट तक हो सकता है। इसकी पत्तियां सरल, संकीर्ण, चाकू जैसी लंबी, चिकनी और चमकदार होती हैं। फूल एक दुबला ट्यूबलर जैसा साथ ही हरा और सफेद होता है। थ्री जूही के फूल। जूही की झाड़ी अपने सुगंध वाले फूलों के कारण बगीचों में लगाई जाती है। जूही के फूल छोटे तथा सफेद रंग के होते हैं और चमेली से मिलते जुलते हैं। फूल वर्षा ऋतु में खिलते हैं। इसकी सुगंध से मन और मस्तिष्क के सारे तनाव हट जाते हैं और यह वातावरण को शुद्ध बना देता है। फोर रजनीगंधा। रजनीगंधा का पौधा पूरे भारत में पाया जाता है। मैदानी क्षेत्रों में अप्रैल से सितंबर तथा पहाड़ी क्षेत्रों में जून से सितंबर माह में फूल निकलते हैं। रजनीगंधा की तीन किस्में होती है। रजनीगंधा के फूलों का उपयोग माला और गुलदस्ते बनाने में किया जाता है। इसकी लंबी डंडियों को सजावट के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। इसका सुगंधित तेल और इत्र भी बनता है। इसके कई औषधीय गुण भी हैं।
फाइव केवड़ा केवड़ा या केतकी यूं तो यह एक बेहतरीन खुशबू का फूल है तथा इसके इत्र की तासीर ग्रीष्म में तन को शीतलता प्रदान करती है। केवड़े के पानी से स्नान करने से शरीर की जलन व पसीने की दुर्गंध से भी छुटकारा मिलता है। गर्मियों में नित्य केवडायुक्त पानी से स्नान करने से शरीर में शीतलता बनी रहती है। केवड़ा का उपयोग इत्र, पान मसाला, गुलदस्ते, लोशन, तंबाकू, केश तेल, अगरबत्ती, साबुन में सुगंध के रूप में किया जाता है। केवड़ा तेल का उपयोग औषधि के रूप में सरदर्द और गठियावत में किया जाता है। सिक्स मधुमालती लाल, गुलाबी, सफेद रंग के गुच्छों में खिलने वाली मधुमालती के फूल बहुत ही सुंदर दिखाई देते हैं। इसकी महक से आसपास का वातावरण महकता रहता है। लगभग पूरे साल इस पर फूल लगते रहते हैं। यह बालकनी, गेट पोस्ट, बाड्डा, छत, खंबे, दीवार को कवर करने के लिए बेहतरीन लता है। ये फूल रंग बदलते हैं। पहले दिन सूर्योदय के समय जब इसके फूल खिलते हैं तो ये सफेद रंग के होते हैं। दूसरे दिन वही फूल गुलाबी रंग में बदल जाते हैं और तीसरे दिन गाढ़े लाल रंग में। इसमें सफेद रंग के छोटे फल भी लगते हैं जो बाद में भूरे रंग के हो जाते हैं। मधुमालती के पेड्डा के लगभग हर भाग का आयुर्वेदिक उपचार में प्रयोग होता है। सेवन ब्रह्मकम एक तो होता है सादा कमल, दूरा नील कमल और तीसरा होता है ब्रह्मकमल। यह बहुत ही कम पाया जाता है, लेकिन जिसके भी यहां यह होता है समझो सुख, समृद्धि और शांति बनी रहती है। वैद्य कहते हैं कि इसकी पंखुड़ियों से अमृत की बूंदें टपकती हैं। इससे कैंसर सहित कई खतरनाक बीमारियों का इलाज होता है। ऐसा कहा जाता है कि अगर इसे खिलते समय देखकर कोई कामना की जाए तो वो अति शीघ्र ही पूर्ण हो जाती है। रात में खिलता और सुबह मुरझाता है।